सोचिए भारत के मनुवादी पत्रकारों की राजनीतिक समझ कितनी कम है। कल से रूबिका लियाकत छाती पीट रही थी कि पाकिस्तान में सेना का अपमान हो गया, देश खत्म हो जाएगा, सेना के हेडक्वार्टर पर हमला हो रहा है। आज पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को रिहा करने के आदेश दिए हैं, उनकी गिरफ्तारी को गैरकानूनी बताया। सोचिए, यही वो तमाम टेलीविज़न अखबार के मनुवादी पत्रकार मणिपुर में हिंसा हो रही है वहाँ चुप हो जाते हैं। सब कुछ ये देखकर तय होता है कि किस खबर से किसको फायदा होगा, किसको नुकसान होगा। आपको क्या लगता है, भारत के टीवी अखबार के पत्रकार पार्टी के प्रवक्ता हैं, सरकार के प्रवक्ता हैं, या उनका जनता से कोई सरोकार है? वहीं नीतीश कुमार नवीन पटनायक से मिलते हैं, उसके बाद वो आपको पता है ममता बनर्जी से मिल चुके हैं, उद्धव ठाकरे से मिल चुके हैं, अरविंद केजरीवाल से मिल चुके हैं, हेमंत सोरेन से मिल चुके हैं। उसके बाद नवीन पटनायक प्रधानमंत्री से मुलाकात हो रही है। तो क्या सचमुच बीजेपी परेशान है? कर्नाटक के जो एग्जिट पोल है उससे तो बीजेपी के होश उड़े हुए हैं, लेकिन सवाल है कि क्या ये बदल नहीं सकता है? क्या सचमुच एग्जिट पोल सच होगा? क्या है एग्जिट पोल की सच्चाई, ये भी बताऊंगा। मनीष कश्यप के लिए बुरी खबर है। तमिलनाडु के गवर्नर ने उन पर जो एनएसए लगा है उसको सहमति दे दी है, स्वीकृति दे दी है। इसका मतलब कि अगर उनको कोर्ट से, हाई कोर्ट से जमानत नहीं मिलती है तो कम से कम ग्यारह महीना जेल में रहना पड़ेगा। और वहीं सोचिए, जॉर्ज फर्नांडिस का एक वीडियो वायरल हो रहा है। अगर आज कोई बोल दे तो जातिवादी लोग उनको जेल में डाल देंगे। यूपी से एक खबर है, एक मिश्रा जी आईपीएस हैं, सरेआम गाली गलौज कर रहे हैं कैमरे पर। पता ये हनक कहाँ से आती है? ये हनक आती है जाति से। और आपका मुख्यमंत्री कौन है, सरकार कौन है? याद है आपको कोरोना के दौरान एक ओबीसी डीएम ने थप्पड़ चला दिया था, उनका ट्रांसफ़र हो गया था। तो इस देश में अगर आप एससी एसटी ओबीसी हैं, एक संतोष पटेल है डीएसपी, उनकी वीडियो दिखाऊंगा किस तरह से उन्होंने ट्राइबल समाज के, गरीब समाज के जो शमशान घाट था उसको मुक्त कराया, और वो आज एक दोस्त से मिल रहे थे साइकिल चढ़ते हुए। द केरला स्टोरी, इसके पीछे क्या है सच? सोचिए, एक फिल्म की नकल है ये, एक विदेश में फिल्म बन चुके हैं। मैं बार बार कह रहा हूं कि भारत के जो फिल्मकार हैं वो दरअसल चाटुकार ज़्यादा हैं। इस देश में हर किसी को जाति और धर्म के एंगल से जब आप देखेंगे ना तो दूध का दूध और पानी का पानी दिखेगा। दरअसल लगातार कोशिश है टीवी मीडिया, टीवी अखबार के जरिए कि कैसे सत्ता को फायदा पहुंचाया जाए। तो वो तमाम बड़ी खबरें जो सोशल मीडिया पर वायरल है, मैं उसको एक एक करके बताऊंगा, एक एक विश्लेषण होगा। ये वीडियो देख लीजिए, आपको न टीवी देखने की ज़रूरत है न अखबार देखने की ज़रूरत है।
सब कुछ आपके सामने हो जाएगा। मनीष कश्यप को जेल में बिताने होंगे और ग्यारह महीने तमिलनाडु सरकार ने एनएसए पर राज्यपाल की मुहर लग गई। सोचिए, मनीष कश्यप एक यूट्यूबर थे हमारे आपकी तरह, लेकिन वो एक एजेंडा चलाते थे। उन्होंने तमिलनाडु जैसे राज्य के लोगों पर झूठा वीडियो बनाया कि वहाँ यूपी, बिहार, झारखंड, हिंदी पट्टी के मजदूरों की हत्याएं हो रही है। और एक दो नहीं, झूठ बोलते बोलते वो चले गए कन्याकुमारी, वो चले गए तिरुपुर। हम लोगों ने लाख समझाया, एक अफवाह फैलाया गया और आपको पता है इससे नुकसान किसको हुआ? बिहार, यूपी, झारखंड, मध्य प्रदेश के लाखों मजदूर, हजारों नहीं सर, लाखों मजदूर बेरोजगार हो गए। ट्रेन के भगदड़ में एक बिहार के वैशाली जिले के युवक की मौत हो गई, लोग बेघर हो गए, उसको लेकर जांच चल रही। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं कि आखिर पत्रकारों को जेल भेजने की शुरुआत कहां से हुई और किसने की, ये भी सोचिएगा। सोचिए, खान की गिरफ्तारी गैरकानूनी, पाक सुप्रीम कोर्ट की बड़ी टिप्पणी। कल से रूबिका लियाकत और तमाम वो पत्रकार पाकिस्तान दिखा रहे हैं, पाकिस्तान में आगजनी, पाकिस्तान में ये, पाकिस्तान में वो। रूबिका लियाकत तो पाकिस्तान को फ्लॉप घोषित कर चुकी थी कि सेना के लोगों पर हमला हो रहा है। अब वहां की सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सेना ने गलत गलत तरीके से इमरान खान को गिरफ्तार किया। आपको बता दूं कि वहां एक एनबीए है, उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी तल्ख टिप्पणी की है। रेंजर्स ने उनको गिरफ्तार किया था। तो सोचिए कि ये सबसे बड़ी खबर है। और अभिषेक उपाध्याय लिखते हैं, जो लोग क्रांतिकारी शब्द को बदनाम कर रहे थे, अभिषेक उपाध्याय एक पत्रकार है, वो कहता है कि पाकिस्तान का सुप्रीम कोर्ट तो बहुत ही क्रांतिकारी है। रूबिका लियाकत को बहुत अफसोस था। ये जॉर्ज फर्नांडिस साहब का एक वीडियो वायरल हो रहा है। उन्होंने साफ साफ सोचिए किस तरह से रामविलास पासवान का दौर, मान्यवर कांशी राम साहब का दौर, कांग्रेस की सरकार थी, रामविलास पासवान, लालू यादव, मान्यवर कांशी राम साहब, करुणानिधि, ये सब लोग जातिवाद के खिलाफ खुलकर हमला बोलते थे। ये सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल है, आप भी देखिएगा। ये वीडियो थोड़ा सा सुन लीजिए, लेकिन मैं सुनाना नहीं चाहता हूँ, इसमें बहुत गाली है। पुनीत कुमार सिंह ने ट्वीट किया है। ये तस्वीरें थोड़ा सा S A S P Manish Mishra हैं, ये सरेआम आम आदमी पार्टी, आम आदमी को गाली दे रहा है। मामला बागपत का है। इतना गंदे तरीके से ये गाली दे रहे हैं। अगर यही कोई गैर सवर्ण अधिकारी होता तो इसकी ट्रांसफ़र हो जाती, पोस्टिंग हो जाती। कल एक समाजवादी पार्टी के विधायक ने एक बीजेपी के नेता पर हमला कर दिया, क्योंकि पहले उनके लोगों की पिटाई हुई थी, वो फिर थाने में गाली गलौज दे रहा था और इसकी वजह से उन पर एफआईआर हो गया है।
आगरा में दलित दूल्हे को पीटा, पीटने वाले ठाकुर हैं, मुस्लिम नहीं। दलितों पिछड़ों के वोट के खातिर हिंदू बनाने वाले आरएसएस और धर्माचार्य भेदभाव मामलों में कहाँ भूमिगत हो जाते हैं? ये सारे सवाल हैं जो उदित राज ने पूछा। और ये देखिए, ये है वीडियो। वहीं यूपी की कुछ अच्छी खबरें भी है। यूपी में लगातार नगर नि-, नगर निकाय का चुनाव हो रहा है, बायपोल का भी चुनाव हो रहा है। ये देखिए, ये तस्वीरें मैं आपको दिखाऊंगा। ये वीडियो साहब हैं, आईएएस रविंद्र कुमार मादर, कलेक्टर रामपुर स्वार, 34 विधानसभा उपचुनाव में मतदान करने से रोकने वाले पुलिसकर्मियों को जमकर फटकार लगाई। इस तरह की खबरें आ रही कि किस तरह से यूपी में लगातार, अ, लोगों को रोका गया है। अलका लांबा ने ट्वीट किया, ये तमाम जो एग्जिट पोल हैं वो दिखा रहे हैं कि कांग्रेस की जीत होगी, लेकिन सवाल है कि ये कांग्रेस की जीत है या जाति जनगणना एससी एसटी ओबीसी की जीत है, खड़गे की जीत है। टीवी वाले की बेईमानी समझ में नहीं आती है। वो पोस्टर से हारने पर मोदी जी को हटा रहा है और जीतने पर कांग्रेस को, राहुल गांधी को लाकर खड़गे को हटा रहे हैं, जबकि खड़गे बड़े फैक्टर है। खैर, ये कांग्रेस का मामला है, आ, आ, इसको समझा जाए। और ये देखिए, ये तस्वीरें देखिए, अखिलेश यादव ने ट्वीट किया है, जो बड़ी खबर है ये कि कानपुर में व्यापारी से लाखों की लूट के बाद हत्या की दुखद खबर, श्रद्धांजलि। तो सोशल मीडिया से ही आजकल, अ, सारी राजनीति हो रही है। क्रांति कुमार ने एक सोशल मीडिया पर पोस्ट किया है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सुप्रीम कोर्ट, सोचिए आज दो बड़े फैसले आए हैं। दिल्ली में गवर्नर के अधिकार सुरक्षित किए गए हैं, ट्रांसफर पोस्टिंग के अधिकार दिल्ली सरकार के पास होंगे, मतलब चुनी हुई सरकार के पास। इसको लेकर लगातार कॉन्फ्लिक्ट था आम आदमी पार्टी और गवर्नर के बीच। वहीं महाराष्ट्र सरकार पर, शिंदे की सरकार तो बची रह जाएगी, लेकिन मा-, अ, सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ के गवर्नर पर बहुत सवाल उठाए हैं। सुप्रीम कोर्ट, राज्यपाल ने गलत किया, राज्यपाल ने, ने सही काम नहीं किया, हम राज्यपाल को फटकार। सोचिए, आपको पता है राज्यपाल कौन थे? भगत सिंह कोश्यारी, जो इससे पहले फूले साहब पर और जो सावित्रीबाई फूले पर सवाल उठा चुके हैं, शिवाजी महाराज पर भी सवाल उठा चुके हैं, ब्राह्मण समाज से हैं, नाम है भगत सिंह कोश्यारी। भगत सिंह कोश्यारी जो हैं वो रात के 4 बजे, हम लोग रात ही कहते हैं उसको, भोर होता है, अर्ली मॉर्निंग, 4 बजे शपथ दिलवा चुके हैं। तो सोचिए कि कौन लोग जिनको मौका मिलता है वो किस तरह से अपने पक्ष में रखते हैं। तो भगत सिंह कोश्यारी को लेकर बहुत सारी तल्ख टिप्पणियां की हैं। यहाँ तक कि कहा है सुप्रीम कोर्ट ने कि अगर उद्धव ठाकरे ने इस्तीफा नहीं दिया होता, फ्लोर टेस्ट करवाया होता, तो उनकी सरकार बच जाती, लेकिन उद्धव ठाकरे ने पहले ही इस्तीफा दे दिया था। एक सोशल मीडिया पर और खबर, अ, तेलंगाना से है, जहां एक मुस्लिम, अ, महिला ने, अ, अपने साथ बदसलूकी का आरोप लगाया है। हम तस्वीरें नहीं दिखा सकते हैं। और ये एक तस्वीर देखिए, एक वीडियो देखिए, आप देख सकते हैं तो आ, किस तरह से इस देश में अगर आप S C, S T, O B C, किसान जातियों से हैं तो आपको लगातार धरना प्रदर्शन करना पड़ेगा।
सिरोही याद है, राजस्थान जिला कलेक्टर कार्यालय सिरोही मुख्यालय से पाँच महीने से कार्तिक भील की हत्या कर दी गई थी। उनका परिवार धरने पर बैठा हुआ है, न्याय की गुहार कर रहे हैं। कहाँ गरीबों की सरकार है अशोक गहलोत जी। मुझे लगता है कि कांग्रेस की जो राजस्थान में सरकार है ना, वो जातिवादियों का अड्डा है, गढ़ है। चले ही जाए ऐसी सरकार तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और सत्यमेव जयते Delhi govt to supreme court, ये राजकुमार आनंद जो सोशल जस्टिस मंत्री, उन्होंने कहा है कि चुनी हुई सरकार के पास ऑफिसर्स की ट्रांसफ़र पोस्टिंग है। ये भी सोशल मीडिया पर बड़ी खबर है। ये एक और यूपी नगर निकाय चुनाव से खबर है। ये एक महिला है, सोचिए पार्टी कितनी अहम होती है। बुलंदशहर में नगरपालिका अध्यक्ष पद से हेतु सपा की महिला प्रत्याशी अर्चना पांडे से अभद्रता। तो सोचिए अगर आप पार्टी में नहीं है तो आपकी जाति भी आजकल नहीं देखी जाती है। एक वीडियो है जो सोशल मीडिया पर और कोई नहीं दिखाएगा आपको, हमारी नैतिक जिम्मेदारी है। जबलपुर में 8 मई से छात्रावास बचाने एवं निर्माण कार्य को लेकर एससी एसटी वर्गों के छात्र द्वारा अनिश्चितकालीन धरना। ये कोई टीवी अखबार नहीं दिखाएगा। एससी एसटी छात्र जो है वहाँ धरना दे रहे हैं अपने हॉस्टल के लिए, सोशल मीडिया पर खबर है। और सोचिए जाति है कि जाति नहीं है, ये मैडम हीरोइन है, इनका नाम है नेहा शर्मा। ये आईपीएल में कमेंट्री करने गई थी, पता है इन्होंने क्या कहा कि रोहित शर्मा नेहा शर्मा, मैं भी शर्मा वो भी शर्मा, तो शर्मा हूं तो शर्मा का समर्थक हूं। <laughs> सोचिए जरूर। इसलिए मैं कहता हूं कि जाति कभी जाति नहीं है। और ये देखिए, राज्यपाल कोश्यारी ने हर वो गलत काम किया जो उन्हें नहीं करना चाहिए था, क्या उन्हें सजा नहीं दी जानी चाहिए? शिवसेना प्रमुख ने सवाल उठाया है जो लगातार सुप्रीम कोर्ट ने बहुत तल्ख टिप्पणी की है। उनकी सरकार भरे, महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे की सरकार बच गई। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा नहीं देते तो उनकी सरकार वापस आ सकती थी। उद्धव ने सदन में विश्वास मत से पहले ही इस्तीफा दे दिया, यानी वो सदन में हारते तब भी सरकार की वापसी संभव बनी रहती। महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे ने पिछले साल जून में शिवसेना से बगावत कर दी थी। बागी विधायकों ने बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बना ली थी। ये सब कुछ एकनाथ शिंदे की सरकार तो बच गई, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने राज्यपाल, स्पीकर और चुनाव आयोग को लेकर टिप्पणी की है। स्पीकर ने शिंदे गुट के व्हिप को मान्यता देकर गलत किया। राज्यपाल को उद्धव ठाकरे से बहुमत साबित करने के लिए नहीं कहना चाहिए था, अविश्वास प्रस्ताव आ सकता था। ये देखिए आरएसएस से जुड़े हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चुनाव आयोग सिर्फ संसदीय या विधायक दल के आधार पर पार्टी के चुनाव चिन्ह पर फैसला नहीं कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने स्पीकर से बागी विधायकों की अयोग्यता पर फैसला करने के लिए कहा है। ये दोनों बातें उद्धव ठाकरे के पक्ष में जाती है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से महाराष्ट्र की राजनीति और गर्मा जाएगी। एनसीपी और खासतौर पर अजीत पवार पर नजर रहेगी, जिन्होंने उन्नीस सौ उन्नीस में बीजेपी के साथ सरकार बनाई थी। उनके चाचा शरद पवार ने पार्टी अध्यक्ष से इस्तीफा की पेशकश करके और मजबूत कर दिया था। तो सोचिए किस तरह के सारे फैसले होते हैं। एक सोशल मीडिया पर बहुत तेज़ी से खबर वायरल हो रही है, एक शेड्यूल कास्ट महिला को यूपी के गोरखपुर में सरेआम पुलिस वालों ने पीटा और कहा कि क्या कर लेंगी और जाति सूचक गालियां भी दी। हम आपको तस्वीरें नहीं दिखा सकते हैं, ये वो खबरें। और गवर्नर का फैसला असंवैधानिक था, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। तो सोशल मीडिया पर ये तमाम बड़ी खबरें हैं जो वायरल है और ये वो खबरें हैं जो आपको कोई टीवी अखबार नहीं दिखाएगा। दादरी में क्या हो रहा है, आईडी चेकिंग के नाम पर पुलिस मतदाताओं को भगा रही है। एक महिला जो है वो चपेट में आकर उनकी मौत भी हो गई है। और सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा वायरल खबरें हैं, बुर्का पहनकर आप बैंक नहीं जा सकते। मैं नहीं कह रहा हूँ, मध्य प्रदेश के राजगढ़ तहसील के पछोर ग्रामीण बैंक के, के का ये मामला है, ये भी सोशल मीडिया पर वायरल है। और दिलीप मंडल का ये हमला देखिए, वो लिख रहे हैं कि क्यों इस देश में संविधान डाइवर्सिटी ज़रूरी है। ये पोस्ट देखिए, तीन एंकर शो एक चैनल का है, अमित शुक्ला, अनुपम मिश्रा, नलिनी पांडे। ये सिर्फ टीवी का नहीं, इस देश का media, judiciary, bureaucracy, college, university, business, film, sports, सब जगह जाति विशेष लोगों का कब्जा है, डाइवर्सिटी नहीं है। और वो तंज करते हैं। बाकी जानकारी रिपोर्टर पप्पू पांडे दे रहे हैं। इसमें उपाध्याय, झा, कौल और शर्मा को शामिल न किए जाने की मैं कड़ी निंदा करता हूं। तो सोशल मीडिया पर ये तमाम चीज़ें वायरल होती रहती है। अब सब लोग पूरा जाति का खेल समझने लगे हैं, उनको लगता है कि ये सब क्या चल रहा है। दरअसल क्या है कि विपक्ष शासित राज्यों की खबरें कभी दिखाई नहीं जाती। मैं कर्नाटक चुनाव को ले के बाद बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं। आपको पता है कहाँ कहाँ बीजेपी चुनाव आ रही है, मैं लिस्ट गिना दे रहा हूँ। पंजाब, दिल्ली, मध्य प्रदेश, राजस्थान। भले पंजाब में सरकार हो, मध्य प्रदेश में सरकार हो, लेकिन वो चुनाव हारे हैं। राजस्थान हारे थे, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, तमिलनाडु, तेलंगाना, हिमाचल, तेलंगाना, हिमाचल, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, केरल, उड़ीसा, मेघालय, नागालैंड, मिजोरम, सिक्किम, कर्नाटक। थोड़ी सोची थोड़ी चौंकाने वाली लगी ना, कर्नाटक में भी रिजल्ट आना है। तो सोचिए कि इतना ये इतने वो राज्य हैं, कम से कम बीस राज्य ऐसे हैं जहां बीजेपी में दो तीन राज्यों में उसकी सरकार है, लेकिन वो चुनाव हारी भी है। तो ये भी सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा वायरल खबर है। और आ, सर ये खबरें भी सोशल मीडिया पर है। इस तरह सुप्रीम कोर्ट के फैसले आए। नीतीश कुमार लगातार उद्धव ठाकरे से और शरद पवार से और सुप्रिया सुले से इन लोगों ने मुलाकात की है। उसके बाद वहीं उन्होंने naveenpatnaik से मुलाकात की थी। naveenpatnaik एक मजबूत कड़ी हैं उड़ीसा, बीजेपी वहां अपने लिए संभावनाएं तलाश रही, देखते हैं क्या होता है। और सुधीर चौधरी का एक सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हो रहा है। आपको पता है सुधीर चौधरी ने क्या कहा? जिसे अपना परिवार चलाना है, जिसे रोजगार चाहिए, जिसे अपनी आमदनी बढ़ानी है, जिन्हें आगे चलकर नौकरी चाहिए, ऐसे लोगों का को लगा कि फ़ायदा कांग्रेस के साथ जाने में है। वरिष्ठ से भी वरिष्ठ पत्रकार सुधीर चौधरी। तो सोचिए ये वो तमाम खबरें हैं जो लोग बोल रहे हैं। ये सोशल मीडिया पर एक तस्वीर वायरल है जो आ, आ, रविदास कम्युनिटी ने शेयर किया है। चमार समाज के लिए बड़े गर्व की बात है, माननीय राष्ट्रपति जी ने मेजर नितिन धानिया चमार को सौर चक्र से सम्मानित किया है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये रविदास कम्युनिटी ने ट्वीट किया है जो सोशल मीडिया पर वायरल है। शेड्यूल कास्ट के एक पुलिस, माफ़ कीजिएगा, शेड्यूल कास्ट के मेजर नितिन धानिया को युद्ध कौशल का परिचय देते हुए आतंकवादियों को समाप्त कर नागरिकों की रक्षा के उनको सौर चक्र से सम्मानित किया गया है। तो ये भी सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वीडियो वायरल है। एक जगह एक मामला फंस गया, एक बहुत ही लिबरल और पहले लेफ्टिस्ट थे, आजकल कांग्रेसी हैं, महाराष्ट्र से गिरफ्तार डीआरडीओ साइंटिस्ट प्रदीप कुरुलकर को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है। सोचिए, मोहम्मद अनस ने लल्लन टॉप के बारे, अगर यही मुसलमान होता तो उन्हें उन्हें के बजाय उसने लिखा होता। एक एक शब्द लोग पकड़ रहे हैं। इसको लेकर उदित, डॉक्टर उदित राज ने एक ट्वीट किया है कि आरएसएस का क्या है, जो उसके लोग पकड़े जाते हैं तो वो कह देता है कि हमारा आदमी नहीं है, क्योंकि आरएसएस एक रजिस्टर्ड संगठन नहीं है, उसके कार्यकर्ताओं को कोई आईडी कार्ड नहीं मिलता है, कोई वोट नाम लिस्ट नहीं होता है। तो मीठा मीठा गप करवा करवा थू। दिन रात रेडियो लगाकर मेरिट चिल्लाने वाले, सोचिए राहुल यादव, सिकंदर यादव, पिंकी यादव, ये तीनों लोग हैं जो जिन्होंने टॉप किया है एग्ज़ाम में। आ, ये ये जो ये जो रिजल्ट आया है अंठानवे परसेंट, अंठानवे परसेंट, अंठानवे परसेंट। तो छत्तीसगढ़ में ये जो किसानों के बच्चे जो हैं वो लगातार टॉप कर रहे हैं। कहाँ गए वो मेरिट वाले जो पढ़ने नहीं दे रहे थे? बीजेपी, ये खबर वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है कि एक डिप्टी सीएम के रिश्तेदार की जमकर पिटाई हुई और ये वो वैज्ञानिक है। सोचिए, दिलीप मंडल ने कुछ वाजिब सवाल उठाए हैं। जातिवादी गोदी मीडिया डीआरडीओ में तैनात पाकिस्तान को खुफिया जानकारी देने वाले साइंटिस्ट का आरएसएस से संबंध है, इसकी कथित बुद्धिमान जाति का नाम नहीं बताएगा। तो सोचिए कि ये राष्ट्रीय जनता दल इस तरह से ट्वीट कर रही है और तमाम चैनल्स ने अखबार तो किया है, लेकिन इनका संबंध किससे है, किस कम्युनिटी से, ये नहीं बताया। इसलिए डॉक्टर उदित राज ने ये हमला बोला है कि जो भी लोग ऐसे पकड़े जाते हैं, कीर्ति आज़ाद जो है वो लगातार हमलावर रहते हैं, पहले बीजेपी में थे, आजकल कांग्रेस में हैं। रूबिका लियाकत, पाकिस्तान में इमरान इमरान समर्थक पगला गए हैं, जब सेना पर ही हम, हम सेन, जब सेना पर ही होने लगे हमला तो समझिए लीजिए मुल्क खत्म है। अब सुप्रीम कोर्ट ने उनकी गिरफ्तारी को अवैध ठहराया है, रिहा करने का आदेश दिया है। तो आजकल कुछ लोग सेना का बहुत सहारा ले रहे हैं। मैं फिर कह रहा हूँ, भारत के पत्रकार जो हैं उनको पाकिस्तान की चिंता ज़्यादा है, इसलिए उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान क्यों नहीं चली जाती हैं आप। और ये एक तस्वीर है जो बहुत ही दुखद है, हम तस्वीरें नहीं दिखा सकते हैं, आपको सिर्फ ट्वीट पढ़ के सुनाएंगे। दलित दूल्हे की बारात ठाकुर मोहल्ले से निकली तो ठाकुरों ने दूल्हे के को घोड़ी से उतारा, मारपीट की और बारात के आई महिलाओं के साथ छेड़छाड़ किया। यह रामराज यूपी आगरा का है। दलितों छोड़ो ऐसे धर्म को जो तुम्हें इंसान न समझे। सुशील शिंदे ने ट्वीट किया, ये बात इसी को ट्वीट किया था डॉक्टर उदित राज ने। तो बहुजन समाज के लोग अभी भी सोशल मीडिया पर उतने सक्रिय नहीं हैं। एक खबर रागनी नाम के ट्विटर हैंडल से आया है कि जिन लोगों को रेलवे में नौकरी मिली है उनको कहा जा रहा है कि आप लोग प्रधानमंत्री के समर्थन में वीडियो बनाइए। तो इस तरह की भी खबरें आ रही है, लोग सोशल मीडिया पर लिख भी रहे हैं, ये अच्छी बात है। मजिस्ट्रेट के सामने नाबालिग शिकायत ने दर्ज कराया बयान। तो जो महिला खिलाड़ियों का प्रदर्शन है उसमें बड़ा अपडेट है कि नवजात जो माफ़ कीजिएगा नाबालिग जो प्लेयर हैं उनके बयान दर्ज हुए हैं। और सुधीर चौधरी के बारे में कहा जाता है कि वो ऐसे पत्रकार हैं जो पहले भांप लेते हैं कि सत्ता किसकी आएगी और वो आजकल तारीफ में लगे हुए हैं। मिड डे मील में बच्चों को चिकन मटन क्यों नहीं दे रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने मांगा है जवाब। अपने बच्चों को ज़रूर प्रोटीन डाइट दीजिए ताकि उनके लिए बेहतर हो सके। और जो लोग कहते हैं कि इस देश में ट्रेन स्थिति अच्छी हो गई है, वो ये तस्वीर देख ले, हंसराज मीना ने ट्वीट किया है किस तरह से आज भी लोग मजबूर हैं सफ़र के लिए। और हम में हम कई सालों से गोदी मीडिया को भुगत रहे, अब गोदी फिल्मकार भी आ गए हैं। ये बड़ा ट्वीट किया है यशवंत सिन्हा ने। मैं आऊँगा, आपको बताऊँगा कि ये फिल्म जो जो चाहे द कश्मीर फाइल हो या केरला स्टोरी, सोचिए इस देश में शिवाजी महाराज, फूले, पेरियार, सिद्धो कान्हो, बिरसा मुंडा, तिलका मांझी, महाराज सूरजमल, गुर्जर साहब, इन सब पर फिल्में नहीं बनती है। जिन जाति विशेष के लोग वहाँ बैठे हुए हैं वही इस पर फिल्म बनाते हैं। कर्नाटक में इसलिए भी अब लग रहा है कि एग्जिट पोल सही होगा क्योंकि पोस्टर से नड्डा जी की तस्वीरें लग गई है, मोदी जी की तस्वीरें आउट है, वहीं राहुल गांधी की तस्वीरें इन कर गई है और खड़गे साहब की तस्वीरें जो हैं वो फिर से दिखने लगी है। तो खड़गे साहब की तस्वीरें आउट है, राहुल गांधी की तस्वीरें दिखने लगी है, तो चट चित भी मेरी पट भी मेरी। नेटफ्लिक्स पर सन 2020 में आठ एपिसोड में प्रसारित वेब सीरीज कैलीफैट देख ले, भ्रम दूर हो जाएगा। स्वीडिश स्कूल के तीन स्कूली लड़कियों कोई कहानी है जिसमें एक का नाम बेथेन ग्रिटीरियो है जो आईएसआईएस के जाल में फंसकर टेररिस्ट बनी। केरला की पूरी स्क्रिप्ट चोरी की है। भारत के 90 परसेंट फिल्म जो जो लोग बैठे हुए हैं सो कॉल्ड टैलेंटेड लोग, वो दुनिया भर की फिल्मों का स्क्रिप्ट चोरी करते हैं और वो बनाते हैं। इनका मौलिक कुछ भी नहीं होता है, ये सच्चाई है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि फिल्मों को फिल्मों की तरह ही लीजिए। इस देश में फिल्में जो हैं सब जगह कब्जा है, media, judiciary, college, university, film, जो जिस जाति का है उस हिसाब से फिल्में बनाता है। मसान देखा था आपने, शेड्यूल कास्ट के एक डायरेक्टर थे, कवाली देखी है आपने, मैं ये उधर भी लागू होता है। तो इस देश में जो पीड़ित समाज है, जो शोषित समाज है, जो वंचित समाज है, जो मेहनत कश कम्युनिटी है, जो किसान जातियां हैं, वो सिस्टम से बाहर है। Media, judiciary, college, university, bureaucracy, business, film, sports, इन सब जगहों पर एक तरह के लोगों का कब्जा है। उनकी कहानी सामने आती है, आपकी नहीं आएगी। इसलिए आपको अपनी बातें कहनी खुद पड़ेंगी। जो समाज आवाज़ नहीं उठाता वो समाज अपने कंधों पर लाश उठाता है। ये वो तमाम खबरें थी जो सोशल मीडिया पर वायरल है और ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। द केरला स्टोरी से किसको फ़ायदा हुआ, किसको नुकसान हुआ, सब कुछ तय होता है। दो फर्क है, आप सच के लिए लड़ रहे हैं, आप शोषित हैं, वंचित हैं, अपना अधिकार चाहते हैं, और एक अपने झूठ के दम पर अपने तमाम शोषण को, जैसे हिरन का शिकार करे शेर और शेर के हाथ में ही कलम हो। एक अच्छी कविता मुझे मैं, मैं, मैं लोगों ने शेयर किया है कि एक अमेरिका में प्रोफेसर है बहुजन समाज के, उन्होंने ये कविता ओम प्रकाश वाल्मीकि जी के सामने लिखी थी कि मैं जूठन खाता था तो सब ठीक था, मैंने जूठन लिख दिया तो हंगामा हो गया। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।